युद्वान स्वी संजीव बाभू इन जैपुर के सानिध्य में हमारे महा पर काफी मंगल में रहे इसके दिए इस सारी सभा बढ़ाई की पात्र है आज ये चले गए है पिशंगर और महा पर कादी कल समापन हो गया महा पर्व में हमने इस विश्व का एक मात्र मूल्यवान तत्व हमारा जो शुद्द चैतन्य है उसकी चर्चा सुने उस पर चिंतन किया उसके स्वरूप को जाना और उसकी अंगल में आनंद प्रदाई अनुभूति का भी प्रेयत्न किया नहीं किया हो महा पर्व तो चले गए लेकिन उसकी मांगली का नुभूति के लिए हमारा जो शेष जीवन है वो हमको पूरी तरह समर्पित कर देना चाहिए अउसर चला नहीं गया है जितना शेष जीवन है उसका एक एक शान महा पर्व का जो प्रदेय है जो दान है शुद्धात्मा अर्थाथ हम स्वयम उससे परिचा करने के लिए उसकी प्राप्ती मन उससे परिचा करने के लिए हमारी शेष जीवन का एक एक शान समर्पित होना चाहिए शेष कोई कालिये विश्व में न आज तक हुआ है हमारे द्वारा और न कभी होगा यह बहुत महत्वपून बात है यदि आत्मा से आत्मा के द्वारा कुछ हो सकता है तो केवल एक बात कि वह आत्मा अपने द्वी ज्ञान के द्वारा शुत ज्ञान के द्वारा केवल अपना परिचर कर ले इसके अतिरिक और यह जो इतना बड़ा शटद्रव वियात्मा के विश्व पड़ा है उस विश्व में हमारे लिए न तो आज तक कोई काम रहा और न भविश्य में होगा यह बहुत महत्रिकी है बात सुनने की आत्मा यदि कर सकता है कुछ तो वह केवल दो ही काम कर सकता है या तो अपने को न समझे और न समझ कर मोहरा गदेश करे अत्वा अपने को समझ कर मोहरा गदेश को समाप्त करके शुद्य आनंद का अमरत पी है यह दो ही काम कर सकता है और तीसरा काम आत्मे के पास नहीं है सचाई से देखा जाए तो यह काम कितना सरल कितना हलका कितना सुन्दर और कितना सबकुछी प्रदाता सबकुछी देने वाला जिसमें कुछ भी बाकी नहीं रहता आत्मा के लिए क्योंकि संपून विश्व आत्मा के लिए बिलकुल खाली है महां से उसे कुछ मिलने वाला नहीं और ना आत्मा उस विश्व को कुछ देने वाला कुछ नहीं है ऐसा जानकर जो होने योग्य कारिय है वही तो करना चाहिए न जो कारिय कठिन नहीं लेकिन असंभव है कठिन कारिय तो हो जाते है अनुभूती कठिन है तो वो तो हो जाती है क्योंकि वो हमारे वश्व की चीज है हमारी है लेकिन विश्व का जरत का कोई काम जिसके सम्मंद में हमारी धारनाएं हमारी शद्धा ये रही ये काम मैंने इतने इतने काम मेरे जीवन में किये है वो बात धोखा है अपने आपको ठगना है चीटिंग है अपने साथ आत्मा ये कहकर ये मान कर अपने साथ चीटिंग करता है कि मैंने इतने बड़े बड़े काम विश्व में किये है आचारी तुरू ऐसा कहते हैं कि तु अपनी सीमा से बाहर निकलता ही नहीं हर पदार्थ की हर पदार्थ की जगत में चाहे वो जड़ो हो अथवा चेतन उसकी अपनी टेरिटरी है उसका अपना सामराज्य है वो उससे बाहर निकलता नहीं और उसी में रहकर निरंतर शान्त प्रशान्त अपना काम किया करता है जब ऐसी इस विश्व की अत्यंत सुन्दर रवस्था है जब यह विश्व छेद रवियों की अत्वा छेद रवियों को विस्तार से कहा जाए तो अनंता नंत सदस्यों की नागरिकों की एक नगरी है हम कौन हैं इस विश्व के समझदार नागरिक हैं आत्मा ग्यान वाला है ना और तो ग्यान वाले नहीं है जो ग्यान वाले नहीं है वो उधम नहीं करते और जो ग्यान वाला है वो वेर्थ उधम करता है उध्यम नहीं करता उधम करता है जगडा करता है विसंबात करता है लेकिन उसका फल जैसे यहां नगर में कोई नागरित्ता के नियमों को तोड़ कर और कोई ऐसा दुशकर्म करे तो निश्चित रूप में दंडित होता है यही स्थिती आत्मा के सम्मंद में रही समझदार होकर भी ना समझ बना समझ को भी समझदार होना चाहिए समझ तो है आत्मा में लेकिन वो समझ समझदार नहीं है कुछ का कुछ मानती है कुछ का कुछ जानती है ऐसी समझ की बात दस दिन तक हमने सुनी चित आलादित हुआ प्रसन्न हुआ सब कुछ हुआ और अब उसके बाद उसके समापन के बाद आज का जो दिवस है वो कुछ मावानी पर्व कहला था कुछ मावानी विश्व मेत्रि दिवस कहते हैं लोग आदू क्षमावानी पर्व, विष्मेतरी दिवस, अथवा, the day of universal forgiveness. विष्मेतरी दिवस, the day of universal forgiveness. विजिसमे कोई जीव बचा नहीं जिस ख्षमा की प्रदिदि में. ऐसी व्यापक्षमा सारे विश्व में व्यापक सारे विश्व के प्राणियों ऐसा एक अधुत दिन आज का माना जाता है और वो है वास्ताव में देखें ख्षमावानी क्षमा दसलक्षन पर्व का प्राणब क्षमा से हुआ हुआ ना वेला धर्म कौन सा है क्षमा से हमारे पर्व का प्राणब हुआ और क्षमा से ही उस पर्व का समापन हो रहा है आज अन्तिम क्षमा ही है ना क्षमा लिया और धर्म नहीं लिया ना क्षमा से प्रादम हुआ और क्षमा में ही उसका परिवसान किया दूसरा धर्म तो नहीं लिया कि ब्रमिचर लिया हो, तयम लिया हो, तप लिया हो तियाग लिया हो, कुछ नहीं, क्षमा इसका आर्थ यह है क्षमा कोई बहुत महत्वपून तत्वा है क्षमा का भी उसकी जो गहराई है वो तो सागर जैसी है हमने उसका स्वरूप चाहे कैसा ही माना हो कैसा ही जाना हो लेकिन ख्षमा का स्वरूप बड़ा अधृत और बहुत गैदा है अपराद हमारा क्या है यह हमने जीओं को बहुत सताया बहुत पेड़ा दी बहुत दुशकर उनके जीओं को बहुत सताया बहुत पेड़ा दी यह है अपराद सचमस्तो इस विश्व में एक जीओं के द्वारा किसी दूसरे जीओं को बचाने अत्वा पीड़ा देने का विधान नहीं ऐसा होने पर भी विधान विधान ऐसा विधान होने पर भी इस अज्यानी जीओं ने उस विधान को तोड़ने का प्रेत्न करके दूसरे जीओं को मैं सताता हूं पीड़ा देता हूं अत्वा रक्षा करता हूं ऐसा मान कर और नाना प्रकार के महाद पाप पर नाम किये पुर्णे रूप पर नाम भी किये हूं तो उनकी भी कीमत नहीं क्योंकि सबसे बड़ा पाप जो मिध्या दर्शन है मैं पीड़ा देता हूं बचाता हूं और मारता हूं वो साथ पड़ा है इसलिए धर्म तो हो गई नहीं लेकिन ऐसा मानते हूए इस जीवने किसी को सताए बिना कष्ट दिये बिना कष्ट देते हैं ऐसा जो कहा जाता है रात और दिन हम भी कहते हैं ज्यानी भी कहते हैं ऐसा जो रात दिन कहते हैं उस कहने का नाम क्या है? क्या सुना हमने दस दिन में? बेवार में? क्योंते हैं, वो बात कही जाती है वास्तवेक? नहीं है, निमित्ति की अपेक्षा, वो बात कही जाती है, कहना भी चाहिए, लेकिन मानना माअपराद है. इसलिए मानते नहीं हैं. अनन्त जीव हैं जगत में. अनन्त ही जीवों के लिए हमारे परनाम कश्तों के, पीडा के, दुख के बने हैं. हमारे परनाम बने हैं. काम नहीं किया है. लेकिन हमारे परनामों में पीडा देने का, कश्ट देने का भाव, निरंतर पैदा होता रहा. इस प्रकार का एक विश्व यापी अपराव, रोजाना चला है, नित्य, नित्य चलता है. क्या क्या करते हैं हम? कितना पानी काम में लेते हैं रोजाना? क्यों खूब है हैं तो पानी बहुत है तो कसर क्या? तो गहते हैं तेरा क्या है उसमें? इसलिए ऐसी सच्छंदता का जुपाप है, उसको तुरंत पर इत्याग करो. काम में लेने की बात वो भी रवहार. क्योंकि किसी दूसरी वस्तु को आत्मा चूता तक नहीं. और दूसरी वस्तु आत्मा को नहीं चूते. इतना होने पर भी, यह जो विकल्प, रात और दिन, जगत के पदार्थों के प्रति पैदा होते हैं, रागात्मक, अत्वा मिथ्यादर्शन, मिथ्याग्यान, मिथ्याचारित्र के विकल्प, यह विकल्प हैं अपराग वस्तों में. और इन विकल्पों का अभाव हो, तो उत्तमक्षमा होती है. यह एक्षमा, ख्षमा का अभाव रूप जो अधर्म है, पाप है, वो भी भीतर पैदा हुआ, बाहर नहीं, और बाहर उससे एक तिनका भी नहीं हिला, कुछ नहीं हुआ. कोई किसी के कुछ सताने के लिए, अत्वा उसका वद करने के लिए, कितने ही पैत्न करे, जीवन भर. लेकिन वो फैल हो जाएगा. क्योंकि उसका जीवन उसके हाथ में नहीं, उसकी आईू के हाथ में है. इसलिए गर्थ पैत्न करता है, कष्ट पाता है, दुख पाता है इसलिए ख्षमा के ख्षमा में हम जो कर लिया करते हैं ख्षमा का स्वरूप न समझ कर तो समतो ये तो जवहार ख्षमा हुई वो उत्तम ख्षमा है वास्त जे ख्षमा ये तो ख्षमा, मुझे ख्षमा कीजिए जाजा करे तो कुछ कह दे मैंने आपके मेरे उस दिन जगडा हो गया था लड़ाई हो गई थी गाली गलोच हो गया था इत्याद इत्याद ऐसा करके क्षमा मांग ले तो हमारा अपराद क्षम में हो गया ऐसा नहीं मान लेना इतने मात्र से अफराद ख्षमा हो जाए तो नर्ट और निगोट की जरूत ना रहे तो फिर नहीं करें कहते हैं वो तो करना ही चाहिए और वो तो हो गए होगा क्योंकि हमारी जो भूमिका है विकल्पों की उन विकल्पों की भूमिका में इस प्रकार के कोमल भाव दसलक्षन के बाद इस प्रकार के नरम भाव आते ही आते हैं और उसमें मुझे एक्षमा कीजिए ऐसा कहना वह बहुत आवश्यक है भले ही उससे कोई एक्षमा का समाधान नहीं होता अप्राद का समाधान नहीं होता लेकिन तो भी चित्त की जो कोमलता है उस चित्त की कोमलता के ये उद्गार है कि हमने दसलक्षन में ये पाया है और हमारा चित्त इतना कोमल हुआ है इसलिए मैं आप से अपने समस्त अप्रादों के लिए ख्षमा चाहता हूँ सबसे तो ख्षमा नहीं जगत तो बहुत बड़ा है ना और जीव अनन्त है अब अनन्ते क्ष्मा कैसे मांगेगा वह पानी जो हम अनर्गल रोजाणा बहाते हैं उस पानी से क्ष्मा कैसे मांगेगा उसमें अनन्त जीव है या नहीं है तो कैसे ख्षिमा मांगेंगे? कितने ख्षिमा मांग भी रहें कि सारे जीव खमामी सब्वे जीवा सब्वे जीवा खमन तुमे मैत्री में सर्व भुए सू वैल मत जमन के नही ये कह दिया सब जीव मुझे ख्षिमा करें मैं सब को ख्षिमा करता हूं बहर भाव नहीं है, हो गया काम कि तें कहीं हो जाता हो मान लिया जाता हो लेकिन दिगंबर जाएं धरम मे तो नहीं हुआ बात बहुत गैरी है क्षमा कोई गैरा तत्व है इसलिए ये जो अपचा रिकताएं है प्रारंब की अपचा रिकताएं दसलेक्षन के बाद लोग चिठियां लिखेंगे ना? चिठियां लिखेंगे उसमें सची सची बात लिखेंगे, जूटी भी लिखेंगे. सची बात, हमने दसलेक्षन पर बहुत आरादना से मनाए तेरे आरादना से मनाए, तेरे आत्म दर्शन का, तेरे सम्मेख दर्शन का तो अभी ठिकाना ही नहीं है, उसके बिना तो ख्षमा होती नहीं है. क्योंकि स्वरूपी नहीं जानता है, ये वास्तों में मानता है, कि मैंने अगर किसी से ख्षमा मांगी, और उसने कह दिया, मैं आपको ख्षमा करता हूँ, तो मेरा अपराद खतम हो गया. तो ये बात तत्वज्ञान रूप सम्यक दर्शन के बिना नहीं जानी जा सकती, कहते हैं ये नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा है, तुझे नरग जाना ही होगा, इसलिए उसके बिना वास्तों में नहीं होता है, लेकिन ये जो अप्चारिकताएं हैं, तो हम तो घर से प्रादम होनी चाहिए, क्यों रोदाना काम तो वहाँ पड़ता है, तो घर से प्रादम होनी चाहिए, और ये जो ख्षमाय आचना की जो एक व्रत्ती है, ये जो परियाय पैदा होती है, तो ये तो हमारे भीतर पड़ी ही रहना चाहिए, इस टॉक में ही ज पढ़ी ही रहना चाहिए क्योंकि बहुत अपराद हमसे निरंतर होते हैं इसलिए परिवार में भी यदि कोई किसी से कोई अपराद हो कोई गलती हो तो तुरंत ही क्षमाय आचना का बोल क्षमाय आचना की वाणी तुरंत मुँसे निकलना चाहिए अगर नहीं निकलती है तो वह व्यक्ति दुष्ट है यह तो गवार की बात चलती है गवार ख्षमा की अरे उसके परिवार में भी अपराद करता है रात और दिन गलतियां होती है और उन अपराद के होते ही मुझे ख्षमा करना बेहन ए माँ ए पिता मुझे ख्षमा कीजिए पिता भी हो तो बच्चे से भाईया मेरे से ऐसा अपराद हो गया पत्नी हो तो पत्नी से पत्नी के द्वारा पत्ती से जिनके बीच में रहते हैं रात और दिन बोलना पड़ता है, वाणी निकलती है, कार्य होते हैं तरह तरह के, उनमें यदी हमारे भीता, चित में कोमलता स्थाई नहीं हुई, दसलक्षन, दसलक्षन को पाकर, दसलक्षन जैसे, जैसी मा विभूती, वैभव है वो दसलक्षन, उसको पाकर, यदी हमारी चित में कोमल नहीं हुई, सदा के लिए, तो चित में कोमल नहीं हुई, और परिवार में भी अगर उसका गवार नहीं होता है, तो दूसरे जीवों के पती हम क्या करेंगे कहा को मलता होगी और कहा क्षमा होगी दूसरे जी होगे इसलिए दसलक्षन को पाका चित्त में इतनी स्थाई विशुद्धी दस्धर्म है न उन दस्धर्मों में आया या या नहीं आया उत्तम चिमा कहो रे भाई ये भाव सुख पर भाव ये भाव सुख पर भाव सुखदाई गाली सुन मन खेदन आनो ये सब आया न एक-एक धर्म का आया न उस सब क्या है वो केवल एक बात के वो दस्धर्मों का जो व्यवहार है ये व्यवहार है सरा उस व्यवहार से हमारी चित्वती चित्वती सदा के लिए कोमल हो जाए नरम हो जाए इतनी नरम हो जाए कि मानों उसमें राग वर द्वेश रही नहीं ऐसा लगे रहेंगे तो सही जब तक भी तराग नहीं होगा लेकिन इतनी चित्वती कोमल हो जाए कि उसमें किसी की कड़वी बात सुनकर कड़वी ना लगे और तत्वग्यान के द्वारा तुरंट उसका समाधान करे इतनी विशुद्ध हो जाए हम लोग तो अरे हमें तो दिगंबर जैन धर्म जैसा ये पारस मिला है पारस कोई अनूठी चीज मिली है तो धन्य हैं हम लोग वास्तों में देखा जाए धन्य हैं लेकिन धन्य मानते नहीं हम हम तो धन्य मानते हैं सोने का डला मिल जाए कोई सोने के दस पाइस किलो के अब उशन घर में पड़े हों तो हाँ अपने कोई कमी नहीं अरे तेरे तो सारी कमी है तो तो दरिद्री है दरिद्री इसमें तेरा क्या है इस मित्ती में तेरा क्या है इस धूल में तेरा क्या है दरिद्री है तू तू तेरे पास अपना जो वैभाव है अनन्त वैभाव शुद्य चैतन्य के पास जो स्थाई पड़ा है धुरू पड़ा है जिसका कभी नाश होता नहीं ऐसा जो धुरू पड़ा है ये बात शद्धा करने की ज्यान के द्वारा शद्धा करने ज्यान में सत्य ज्यान कर परं सत्य ज्यान कर और शद्धा करने की सच्मुच मेरा चैतन्य महान सम्रद्धिशाली और वैभाव शाली है क्योंकि जगत के पास अगर वैभाव है तो मेरे पास क्यों नहों मेरे पास मेरे लाइक होगा एक फूल है फूल बाग में और उसकी सुगंद उड़ रही है तो फूल में से क्या उड़ेगी? सुगंदी उड़ेगी ना हम ये चाहें कि इस फूल में से सुगंद के बजाए कोई सोने का पांस तोले का हार निकल पड़े तो वो निकलेगा तो फिर आत्मा से हम ये चाहें सुगंद दिखाई देती है? नहीं देती फिर भी कितना हम को महत उसका आता है इसी तरह आत्मा का वैभाव वो तो ज्ञान से दिखाई देता ज्ञान के द्वारा वो अनुभाव में उस सुगंद किसके द्वारा अनुभाव में आई? यांखों से? सुगंद आखों से अनुभाव में आई? तो किससे अनुभाव में आई? ज्ञान नात के निमित से जो ज्ञान होता है उससे उसका अनुभव हुआ, उसी तरह हमारे पास जो मती ज्ञान और शुतक ज्ञान हैं, उनके द्वारा चैतन्य के वैभव का स्पष्ठ अनुभव होता है, और तब ये जानता है, गारे मैं तो इस विश्व का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा वैभव शाली, संब्रद्ध और सबसे अधिक संदर ही है, वो भी मेरे पास ही है, मैं बदसूरत नहीं है, ये बदसूरत तो, ये मैंने जान भूच कर अपने अपने शकल पर मोर आगत देश का की कालिमा पोती, जान भूच कर, इसलिए बदसूरत दिखाई देता हूं, वास्तव में मैं तो महा सुनदर जगत का संदर हूं, वर्ल्ड ब्यूटी हूं, विष्व का संदर हूं, इतना सम्मान, इतनी मैमा आत्मा की हो, तो क्षमा धर्म का जन्म हो सकता है, तो यह जो क्षमा मांगने की जो गत्ती है, जैसे आज करेंगे ने लोग, क्षमा करना, क्षमा करना, क्षमा करना, तो वो तो होने ही चाहिए, वो कोई बंद करने की बात नहीं कही आ रही लेकिन वहाँ अतकने की बात भी नहीं वो वास्त भी क्षमा नहीं, वो तो क्षमा का केवल स्थूल व्यवार क्षमा का स्थूल व्यवार क्षमा वास्तों में महापुर्शों नहीं कहा है कि वे तो वीरों का आभूशन है शमा वीरस से भूशनम वो तो वीरों का आभूशन है किसके पार रहती है शमा कोई हजारों गालियां दे और इसके भीतर उसके सम्मंद में ये विकल्प भी पैदा ना हो कि इसने मुझे गाली दी तो कौन वीर हो रहा किसकी शक्त इजाज़ा गाली देने वाले की मारने वाले की पीटने वाले की या जिसने ये जाना कि कुछ हुआ ही नहीं क्यों क्यों बिचारे पर क्यों बिचारे के संबन में अपन ये विकल्प भी करें कि इसने मेरा कितना नुकसान कितना बुरा कर दिया कितनी मेरी इज़त सराब कर दी इस विचारे की पती अपना ऐसा क्यों करे अपना कुछ हुआ ही नहीं ने टटोल कर तो देखो देखो सारे चैसने को टटोल कर एक एक चपा चपा एक एक पदेश पदेश टटोल कर देखो किसी ने कुछ किया है तो कुछ हुआ है क्या अगर नहीं हुआ तो फिर विचार करने की विचार करने में भी समय का नाश क्यों करते हूं अनमौल समय करते हूं जो समय चैतनी के चिंतन में रन्भा में जाना चाहिए उसको हम उस निरपराद के समग میں विछार करने में मैं समार्त कर रहेyd उह उसमें नष्ट कर रहे निरपराद गालियां दे रहा है मार पीप कर रहा है और निरपराद करते है अपरादी हो वले ही वो वो अपने स्वेयम के भीतर वले अपरादी हो क्योंकि आत्मा का ऐसा कर्म वो अपरादी नहीं जगत में कोई अपरादी नहीं कि जिसने आज तक मेरा नुकसान किया हो और जगत में ऐसा कोई निर अपरादी नहीं कि जिसने मेरे लिए मुक्तिक अद्वार खोल दिया हो है यह नहीं ऐसा इसलिए सबसे पहली बात तो ये व्यवहार इस व्यवहार की बात पहले करें कि ये व्यवहार कि जिसमें चित्त की भूमी बिलकुल मौम बन गई है मौम जरा सी बात जरा सी गलती होते ही जैसे वो पिघलता है हरदय और पिघल कर कहता है मुझे शमा करना बविष्ष में ये अपराद ये गल्टी नहीं होगी ये भी साथ में हो और ये इस होना है तो मैं प्रेत्म करूंगा के नहूँ जिसने ऐसा जाना उसको किसके पृती राग और देश किसके पृती राग और देश जब जगत से हमारा कोई हानी और लाब नहीं होता जगत में जब कोई इष्ट और अनिष्ट नहीं है तो फिर किसके पती राग और किसके पती द्वेश आचारियों ने यह बात बहुत ही गौरव पूरवक चैतन्य को कही अरे जब विश्व में तु तत्व ही ऐसा है ऐसा वज्व तत्व है तू तेरा जो बंगला है वो बंगला तो रत्नों की राशियों से भरा हुआ है रत्नों की राशियों से इतना वैबोशाली तू तत्व है और वो बंगला वज्व में है उसमें किसी का प्रवेशाज तक हुआ नहीं जब ऐसा है वस्थ व्यवस्था ऐसी है तो तत्व ऐसा ऐसा अनुपन तत्व है तो ऐसा अनूठा तत्व है तो इस विश्व में तब तू ये विकल्ब क्यों करता है कि मेरा ऐसा हो गया तू बनाई ऐसा हुआ है हमने थोड़ी बनाया है तू अनादी से ही ऐसा बना हुआ है कि तेरे में एक निशान भी नहीं हो सकता मा युद्ध हो और परमान भम चल रहे हूँ तेरे निशान भी नहीं होगा ऐसा चैतन्य तू है ऐसा जिसने जाना उसने संपून राग और द्वेश का वमन कर दिया बहुले अब किसके पती राग करेगा बड़े गौरत क्या कही आचारे ने बाद अरे जब तेरे को कोई लाव और हानी नहीं कोई इस्टा और निस्ट नहीं सादत और बादत नहीं तू भी राग और द्वेश की बंजाश का है हमको बता तू किसके पती राग और द्वेश का है बंजाश ये तो सारा का सारा ज्यानियों का ब्यापार है जो ये माना करते हैं लेकिन होता कुछ नहीं है कि होता कुछ नहीं है इस प्रकार ये रवहार क्षमा का रूफ ये तो हमारी चित्त की विशुद्ध भूमी में प्रती समय विद्यमान देना चाहिए करते हैं आज तक कितने दस लक्षन बिताए कितने बिताए मैं तो असी बरस का हो गया तो असी बीट गए अग नहीं दस लक्षन इतने दस लक्षन बीते तो भी चितने विशुद्ध नहीं हुई अरे समय दसन तो वहां लंदन गया वो तो अमेरिका गया वो तो विदेस चला गया गुफा में चला गया लेकिन विशुद्ध पैदा नहीं हुई हम जितने मुमुक्षुयां बैठे हैं हम याद कर सकते हैं वर्ष में इस बात को कि मुझसे ये गल्टी हुई थी और मैंने उससे ख्षमा मांगी क्या ऐसी गटनाएं गटती हैं हमारे मंडल में और तो जाने दें दुनिया को जो इस बात को समझते ही नहीं लेकिन क्या ऐसा हुआ है अरे नहीं हुआ है तो हमारा पर्व का मना कि का मना हमारा पर्व हम तो उत्तर देते हैं जवाब देते हैं सफाई पेश करते हैं जूट बोलते हैं कि जूट बोलते अरे सफाई ची कहा जरुत है जब अरे तेरी जो गल्टी है और अपराद है उसका यदि किसी दूसरे को पता भी न चले लेकिन तेरे को तो पता है न, कै नहीं है नहीं है एक जूट बोलने वाला जानता है कि सचाई क्या है और जाने न जाने और उसकी जूट को भले ही सत्य मान ले लेकिन जूट बोलने वारा जानता है इस बात को कि सत्य क्या है उसका नाम वो कुछ और बता रहा हूँ तो जानता है नहीं कि मेरा असली नाम क्या है तो हम अपने अपराज को यदि कोई दूसरा नहीं भी जान सके तो भी हम अपने अपराज को का हमें पता लग गया हो गल्ती का पता लग गया हो तो तुरंट उसको कहना चाहिए मेरे परिनाम आपके प्रतीस प्रकार के हुए मैं रदैसे ख्षमा चाहता हूँ ये तो विशुद्ध भाव है खेवल पुन्ने भाव वास्त भी ख्षमा नहीं ऐसे ख्षमा मांगने से ख्षमा हो जाता हो तो फिर पुन्ने और पाप का यहीं फैसला हो जाएगा सारा फिर चार गतियों की जरूत नहीं रहेगी सारा फैसला यहीं हो जाएगा न उसने देदी और हमने ले ली हमने देदीर उसने ले ली करते हैं हम करते हैं किया है किसी ने क्षमा मांगी अपराद पर यहाँ अरे साव अपराद भी नहीं होता क्या क्षमा मांगी अरे अपराद तो पदबद पर है पदबद पर अपराद बहुत गलतियां आम करते मुमुक्ष मंडल कोई सामान नाम नहीं है उसका दायत तो बहुत है मुमुक्ष मंडल हो, वीर बनता संग हो ये सब सारे जो गुर्देव के हम्याई है अरे इनमें ये व्रत्ती पनब जानी चाहिए सफाई पेशना करें हमारा हदर बोलता है के वास्तों में गलती हुई है तो तुरंट हमारे हाथ हमारे हाथ जुड़ जाने चाहिए हमारी वानी बिलकुल मिश्री हो जाए ख्षमा कीजिए, ख्षमा कीजिए भविश्य मैं नहीं करूँगा ये तो ब्रवार ख्षमा हुई जिसमें पुर्णे बंद हुआ ख्षमा वास्त बिक्षमा तो जब तक आत्मदर्शन नहीं होता और ये नहीं जाना जाता कि जो चैतन्य है वो तो सदा से ही परमशुद्ध तत्व है परम रमनीक तत्व है अरे वो तो सुर्वित वाटिका है उसमें तो सब्जेगे चन्दन ही चन्दन के रक्ष लगे है सौरब ठोट रही है ऐसा मेरा चैतन्य है और उसका कभी आस्तर कोई बिगार नहीं हुआ और कोई उसमें सुधार कर नहीं सकता इतना संपूर्ण इतना पूर्ण पूर्ण वैबवशा दिए परम शान्त परम प्रशान्त महासागर की तरह ऐसा मेरा चैतन्य अर्थात मैं हूँ ऐसा जिसने जाना उसे अपराद ही नहीं होता उसका नाम संपूर्ण दशान उस चैतन्य को जिसने शुतक ज्यान के द्वारा स्वसंबेदन ज्यान के द्वारा शुद्धोपयोग के द्वारा ध्यान में ध्यान में आत्मा की अन्भूती होती धर्मत ध्यान में पहली जो अन्भूती होती है, दर्मत ध्यान में होती है, ध्यान करते हैं न लोग, वो ध्यान है वो, अरे ठगी है ठगी, ठगी में मता ना, विपश्चना और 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 दूसरे भी नाम है, जब तक धे का पता न लगे, किसका ध्यान करना है, तक किसका ध्यान होगा, जब धे का ही पता नहीं, शुद्य चैतन्य के सुरूपका ही पता नहीं, तो कौन सा विपश्चना ध्यान होगा, देखे जाओ रागर देश टोद मान माय लोग जो चलते हैं उनको देखे जाओ उनको देखे जाओ और रोते जाओ लेकिन सच मुच इस क्षमा को उत्तन क्षमा बनाने के लिए शुद्ध चैतन ने जो क्षमा शील है क्षमा शील कैसे है इतने उतल पुथल सारी पत्थी पर होते हैं सारी पत्थी पर होते हैं और और होते हैं तूफान आते हैं सब होते हैं आत्मा का क्या होता है आत्मा में की उस शुद्ध आत्मा में कोई विकल बुड़ता है अरे तूफान आ गया ओहो तूफान आ गया तो वह तो जोंकर त्यों हिलता है नहीं होता है। उसमें तो ज़वा भी परीवर्तन, थोड़ा भी परीवर्तन नहीं होता। इसलिए उसको क्षमा कहते हैं उस आत्मा को, और क्षमा प्रत्वी को कहते है। प्रत्वी कैसी होती है प्रत्वी पर अगर किसी ने अंगारे डाल दिये तो रोने लगी नहीं रोई और किसी ने महान शीतल पानी बर्फों की शिलाएं बिछा दी तो आसने लगी तो आत्मा कैसा है कि जगत में कुछ भी हो रत्व कर्ण में आया है एक जगे काले कल्प शतेपी चे गतेशिवा नामने विक्रिया लक्षा उत्पातों प्यदी स्यात चे तिर्लोप संभांती करन पटू तीन लोप में उत्पात मचाने वाला उपद्रव भी यदी हो जाय तो भी सिद्धों के ग्यान में विक्रिया नहीं देखी जाती तीन लोप में उत्पात मचाने वाला ऐसा उत्पात हो जाया ऐसा उपद्रव हो जाया तो भी चैतन्य तो सदा ही वही का वही अज़े कुछ हुआ ही नहीं कुछ होता ही नहीं हुआ ही नहीं कुछ जैसे वर्दान किसी दिश्ची का होता है जैसे वर्दान किसी का हो तो जिसको वर्दान मिल गया है वर्दान सत्चा है तो उसको कभी भें होगा अरे कई मरनी जाएं के के मरनी जाएं के अरे कहां मर कहते हैं मेरे को तो वर्दान है कहां मौत इसलिए क्षमा को उत्म बनाएं ये ये जो विशुद्द्धि की क्षमा है वेवार क्षमा वेवार क्षमा तो पहले होई हो जनेंद्र के जनाले में आकर अब सरक्षात भगवान जनेंद्र का मुँझ देख कर परम शानत परम परशानत वीतरा जिसमें न राग न द्वेश और वो मुद देखकर हमारे चित्त में ये विशुद्धी पैदा न हो तो हम जैसा कथो निर्दे प्राणी कौन होगा विश्व ये निर्दे था ये हिंसा है चित्ती नहीं हिंसा लो किसी का किसी के चित्त में अरे होगा होगा दया का परणाम ही नहीं आता दया के परणाम से चित्त में विशुद्धी होती है बक्ती के परणाम से चित्त में विशुद्धी होती है और वो विशुद्धी स्थाई हो आई गई नहीं हो वो विशुद्धी स्थाई रहेगी तो उस विशुद्धी में श्री गुरू के द्वारा चैतन्य का स्वरूप जानकर हम अपने शुतग्यान को चैतन्य के निकट ले जाकर उसका दर्शन कर लेंगे उसका नम सम्यक दर्शन रफ़ार उत्तमक्षमा वो उत्तमक्षमा कहला थी तो उसके बिना कहा होगा यहां तो अगर पाप छोड़ दिया तो पुन्ने में जाटका पुन्ने में जाटका इसलिए सच मुझ तो जो महान जो वास्तविक उत्तमक्षमा है मैंने जिस उत्तमक्षमा में मैं मात्रा बहुत है शान्ती की तो ऐसी उत्तमक्षमा तो मुनिराजों को होती लेकिन उसके पहले हमको क्षमाई ना हो यह बात भूल जाना चाहिए हम भी उस चैतन्य का दर्शन करके वो तो क्षमा स्वरूप ही है चैतन्य तो तो वो मैं हो ना तो मैं हुआ ना क्षमा स्वरूप इस तरह अपने आपको क्षमा स्वरू प्रागद्वेश रही पन्य पाप रही सर्विकार रही जानकर जिसने उसका अनुभव किया उसको उत्तमक्षमा का प्रारम हो गया ग्रैस तो हो अरे उस मैंनक को प्रारम हो गया हम तो चिडिया को प्रारम हो गया उसको है ख्षमा हमने ख्षमा मांगली वो ख्षमा नहीं हो चिडिया कि दिजे ख्षमा मांगती नहीं लेकिन उसको है ख्षमा हम जान्वरों से भी गये वीते एक बार तो मस्तार नीचा हो जाना चाहिए जुक जाना चाहिए ऐसी उत्तम शमा का प्रारम उस सम्यक दर्शन से होता है सम्यक दर्शन के दुर बहुत घीत रहे है मूल है उस तो मूल, मूल किसको कहते है कि जिसके होने पर रक्ष होता है फिर रक्ष हरा भरा देता जिस धर्म का मूल सम्यक दर्शन और चारित्र वास्तव एक धर्शन उस सम्यक की प्राप्ति आज इस उत्तम ख्षमा के दिन हमको हो ऐसी भावना निरंतर करना चाहिए पुर्शाज के बिना नहीं होगी जगत में चित बतिया उलजी हो जयान जगत में उलजा हो रात और दिन जवसाए जवसाए के इदर जवसाए करता जा रहा है उदर दिवाला होता जा रहा है अरे ये तेरे अधिकार ख्षेत्री की चीज़ नहीं है तेरे अधिकार ख्षेत्री की चीज़ होती तो दिवाला नहीं होता इसको छोड़े एक बार तो यहां से चित्त को हटा ही रहे इस फटा ही होता है अपने आप ही होता है विकल्ब आये बिनानी रहते अरे वो विकल्ब यदि आते भी है तो यह इसमें तो जान लिया है रहत शुद्द चैतन्य को जान कर इसलिए वो विकल्ब आये लेकि पराए हैं सारे और परके संम्ड में आये हैं इसलिए वो पराई चीज भी पराई वो दन भी पराया और दन के सम्मन में होने वाले विकल्बी पराई इस समधान हो गया उस विकल्ब में भी नहीं बुल जाओ इस तरह उत्तमक्षमा तो गीत में आयन एक गीत में सम्कित बिना जीव जगत भट क्यो दरशन बिना सम्कित बिना जीव जगत भट क्यो दरशन बिना नरक निगोद में तू फिर आयो नरक निगोदा में तू फिर आयो तो प्रभु जी का चर्णा में जाट क्यो दर्शन देना नरक निगोदा में तू फिर आयो तो प्रभु जी का चर्णा में जाट क्यो दर्शन देना कितना संदर है अरे सारे जगर घूम कर आया मरक और निगोद में सम्यत के दिना और फिर क्या हुआ कह रे भरवान अरंत की का सानिज भी मिल गया तो भरवान अरंत में अतक है वही निगोद में था वही निध्यात भगवान мिल जाने पर भी जओं का चिमरा है भगवान आप ही हैं सबकुछ आप ही तारने वाले मैं तो पामर हूँ मेरे में तो शक्ती नहीं है आप ही तारने वाले हैं बस इतना, एकान, ऐसा मानता है, अरे कहे तो सही, कहे भक्ति में तो ऐसा आता है, भक्ति में तो करता कर्म भाव आए भी में रहता ही नहीं, लेकिन वो करता कर्म भाव का पाप नहीं है, जवार है, तो भक्ति में तो ये करता कर्म भाव आने पर भी ज्यानी है ये जानते हैं अरे भगवान भगवान से अगर मुक्ती मिलेगी तो तर भगवान का एहसान म maximalist होगा हमेशा तो नियाक उल्ता कहा होगी लेकिन इसने क्या किया कि इदeldर सारी जगत में घुम कर भगवान ने जाता भगवान में अतक गया भगवान भी अतक ने की वस्तू, बक्ती करो, लींता पूर्वा करो, हे जान कर, भगवान भी कुछ देने वाज़ा, क्यों दें भगवान, मेरे पास क्या कमी है कि भगवान दें, मैं जब करूर पती हूँ, और वो भी करूर पती है, तो मैं उसे माँँँ ये बात कहा मनती है, ये का मनी जबा, भगवान भी अरपती है, और मेरी अरपती, क्यों, इस तरह है, भगवान के चर्णों में भी ना अचक कर, भक्ती भले लींता पूर्वा करे, लेकिन सच मुझ भगवान भी अन्य है, परदर रहे, और उन में मेरा कुछ नहीं है, कुछ देने लेने वाले नहीं है, ऐसा जान कर, चैतन्य की योड जांके, उसका नाम उत्तम ख्षमा, इसमें मैं किसी को ख्षमा करूं, अत्वा कोई मुझे ख्षमा करे, ये दोनों प् विकल्पों का अबाब, ये विकल्प का अबाब हो तब न उत्तम ख्षमा, उत्तम ख्षमा तो संकर निर्जवा है, और ये तो पुने मंद है, इसमें तो बंद होता है, विकल्प ही ना हो, और वो विकल्प मुनिराज को नहीं होता, न जर्मी का जलती भी शिलाओं का पता और नबर्साथ का वरक्ष के नीचे बैठ रही है और तब तब थंडा पानी गिर रहा है चारों और पानी फैल रहा है और जंगल के जीव जन्तू वो शरीर पर चड़ रहे है और डांस और मच्छर खा रहे है क्या है ये कोई पत्थर है क्या है दुनिया तो ये सोचती है अरे ये पाशान है ये जीव है ये क्या है क्यते हैं इसको ही जीव कहते है कि जिसको ना डांस लगता ना मच्छर लगता जिसको ना शीत नगर कुछ होता ही नहीं है ऐसे मुनिराज परीश है परीश सहना कोई ऐसा मानता हो मुनी बनकर मुनी राज बनकर मैं परिशा सेन करता हूँ ऐसा चैतनी के दर्शन के बिना सम्मेर दर्शन के बिना आत्म दर्शन के बिना अगर कोई ऐसा मानता है मैं परिशा सेन करता हूँ वो तो अज्यानी है मुनी हो तो क्या हो वे तो शास्प्र में कोई पक्षबात होता है क्या? बगवान की वानी में पक्षबात होगा? कहते होते हैं यू जैँतने का कुछ भिगड़ता ही नहीं तो ओ मानता हो परिशेसे लेकरता है. इसका आर्थी है के परिशेसे में अगा नुकसान होता है. और आत्मा का नुकसान कभी होता नहीं इसी तरह उपसर उपसर होते हैं इस तक क्या है हमें तो दया दया कहते हैं हम तो कि मुनिराज के तरह दया होती है या भक्ती होती है हरे दया आना चाहिए दया आना चाहिए दया के पात रहे मुनिराज दया के पात्रते दुखी जी होते हैं जगत के वो तो भक्ती के पात्र हैं हमेजी भक्ती के लेकिन उस भक्ती में भी भक्ती में बले ये बाव आवे अरे कितना उपद रहूं कितना उपसर कितना पर ज्यानी अगर है और वो मुनिराज का स्वरुख समझता है तो वो ये जानता है कि मुनिराज को इतना उपसर, इतना उपद्र होने पर भी, सिंग खा रहा हो, तो इतना उपद्र होने पर भी मुनिराज को दुख नहीं होता. क्यों मुनिराज तो भीतर रहते हैं भीतर कहा है मुनिराज ये नगन शरीर हैं ये नगन शरीर ये मांतल शरीर ये मुनिराज है कहते हैं उस चैतने के साथ रहता है और इस प्रकार का व्यवार होता है तो कहते हैं मुनिराज वास्तों में मुनिराज तो उस शरीद के भीतर बैटे कि जिनको वो उपसर्व छूता ही नहीं है इदर जगत अज्यानी जगत ही जानता है कितने कश्ट हो रहा है अरे कितने मूर्खे लोग इनको सता रहे हैं और उधर मुनिराज भीतर से आनन्द का अंबत भी रहे है पूछो उनसे आपको तकलिफ हो रही है नहीं और उपसर्व करने वाले के पती जहां ध्यान से थोड़ा सा हिल चिगे उपसर्व करने वाले के पती कहते हैं धर्म ब्रद्धी जरा भी देश नहीं यारे उपसर्व हुआ ही नहीं कुछ क्याए नहीं मेरा तो मुझे इसका विचार ही क्यों इसके पती मैं क्या विचार करूँ कि इसने कोई उपसर्व किया मेरे उपसर्व जो यह मानते हैं मुनिराज होकर भी कि मेरे उपर उपसर्ग होता है और जिनों ने उशुद्ध चैतनिकों के जिसपर उपसर्ग होता ही नहीं उसको देखा नहीं वो वास्तविक मुनिराज नहीं कहलाते पर लो अश्टपाउड सब मिल जाएगा अश्टपाउड में सारा स्वरूप मिल जाए ये मुनी निंदा है क्या या प्रशंसा है अरे मान से मान उपद्रव जगत के कहे जाने वाले उपद्रव देखे जाने पर भी जो निरंतर अनंद का अम्रत पीते हैं ये प्रशंसा है या निंदा है पुर्षन ताजät, जिननों ने चैटन्य को देख लिया वे ये कैसे मान सबते हैं कि मेरे उपर उपधर होता है 아니, यहाँ तो कॉई आता ही, नहीं आया ही, एन्य आज तो देखा ही नहीं कोई आया है कोई नहीं आता, मेरे भीतर आया ही नहीं आता उसका नाम ख्षमा वानी उत्तम ख्षमा उसको कहते हैं उत्तम ख्षमा उस परिनाम का नाम उत्तम ख्षमा और उस चैतन्य तत्व का नाम उत्तम ख्षमा वो है ख्षमा वास्तव जो हिलता ही ने तत्वी की तरह चाहे अंगार डालो, चाहे भरफ डालो, दोनों ने कोई अंतर नहीं है, ऐसा एक अधुत दिन, ये महापर्व के बाद आता है, और महापर्व का प्रारंब और समापन दोनों ही इस उत्तमक्षमा में होता है, ऐसी उत्तमक्षमा ग्यवारक्षमा के साथ, ये सच्ची उत्तमक्षमा सम्य दर्शन को लेकर, सम्य ज्ञान को लेकर, और हम भी मुनिराज बनने की निरन पर भाव ना रखते हुए, उस वास्तरिक उत्तमक्षमा के पात्र बने, ये आज की दिन का मंगल मैं संदेश है, झाल झाल